इस्राइल ने नसर अल्ला को मारा तो युद्ध में इरान आया इरान ने इस्राइल को देल आया तो वार जोन में अमेरिका आया अमेरिका के युद्ध में आते ही क्या पुतिन ने खाड़ी में दी दस्तक आरपार का युद्ध है ये अब किसी के रूखे ना रूखेगा हर खेमे में अलान हो चुका है इस्राइल और इस्लामिक फाइटर की लडाई महा युद्ध में बदल गई है वीशन हमले शुरू हो चुके हैं हाइपरस्वानिक मिसाइल फट रही है जैसे लेबनान दहल रहा है वैसे ही इस्राइल में कोहरा मचा है हेरान के हमले के बाद इस युद्ध में अमेरिका ने भी दमदार एंट्री कर ली है तुर्की भी इसराइल के खलाफ मोर्चा खोल चुका है मतलब ये कि महा युद्ध में अब महा शक्तियों के हत्यारों की टक्कर शुरू होगी इसराइल को 181 फत्य मिसाइल हमले से दहलाने के बाद इरान ने जो ऐलान किया है उसने पूरी दुनिया को खत्रे में डाल दिया है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई ने अमेरिका को सीधी चुनौती देते हुए खाड़ी मुलकों से फौरन रफा दफा होने का फर्मान सुनाया है इसराइल पर हमले का जशन जिस तरहां से एरान समर्तित लड़ा के मना रहे हैं उससे सूपर पावर अमेरिका बुखलाया हुआ है इरान ने इसराइल पर मिसाल स्ट्राइक को सिर्फ ट्रेलर कहकर आगे की तबाही से अलर्ट भी कर दिया है शर्रशन रह इस अने जबाही स्ट्राइक का अज़ा है तहरान के सीक्रेट लोकेशन से खामने के मैसे जाने भर की दिर दी की कैई मुलकों में हाई लेवल मीटिक शुरू हो गई प्रेजिडेंट जो बाइडन ने वाइट हाउस के रूजवेल्ट रूम से हाई लेवल मीटिंग गुला कर इस्राइल को फुल सपोर्ट का ऐलान किया है प्रेजिडेंट बाइडन ने इस्राइल पर हुए हमले की कीमत तहरान से वसूनले की धमकी देने के सार खाडी के सभी यूएस बेस पर हाई अलर्ट कर दिया है इस्राइल के साथ मिलकर अमेरिका खाडी में नए वार प्लान पर जल्द आक्शन ले सकता है अमेरिका के ओपन एलान के बाद भी इरान में जश्क का दोर जा रही है इरान की सड़कों पर बैनर पोस्टर में युद्ध के लिए रेडी होने की धमकी दी जा रही है मायने ये कि अब इरान अपने सभी हिसाब चुकाने के मूड में है लेकिन सूपर पावर से इरान कितने दिन युद्ध कर पाएगा अमेरिका के हत्यारू की काट इरान कहां से लाएगा क्या इरान अरब देशों के दम से अमेरिका इसराइल से युद्ध जीतने का भ्रम तो नहीं पाल रहा इरान के दुस्साहस की असल डीटेल जानने से पहले अरब वर्ल्ड से आया ये मैसिज भी सुन लीजिये मैसिज है साओधी अरब का, मैसिज है इरान के लिए जिसमें साफ कहा गया है कि साओधी अरब खाड़ी में वार टेंशन को बढ़ने नहीं देना चाहता आजा में देजगनेटेट हैं तो स्काद्ट ग्लोबल एकानवी सब्सक्राइब करने अरब विए अरब भी इस शुपर पावर अमारिका ने इसराइल का समर्थन किया है उसे ये तुर्की भी घबराया हुआ है क्योंकि तुर्की को डर है कि इसराइल का अगला टार्गेट वो बन सकता है साथ कर दिया है कि वो किसी भी कीमत पर अरब की खाड़ी में वार की टेंशन को और नहीं बढ़ाना चाहता साथ कर दिया है इसराइली दूर दूर मलीदर इस्लम दुन्यासी आइन शेकिल्ड वतन सावनमसंदे मुतलका लुबनन हालक वे हुकूमति नियनंदे ओलमलीदर बिस तुर्कीये वे तुर्क मिल्यती अलरक बुजोर गुनलेंदे तुर्की डरा हुआ है, सौधी अरब शान्ती का पैगाम दे रहा है फिर एरान युद्द की ललकार किसके दम से बर रहा है वार जोन में तहल का मचाने की शुरुआत, इसराइल कैसे करता है ये बेरूत की बरबादी बताती है इरान की विसाइल स्ट्राइक का जवाब इसराइल भ्यानक पलटवार करेगा इसमें किसी को शक नहीं तो क्या इरान रूस और चीन के बैकप से अमेरिका से भिडने जा रहा है इरान ने आपरेशन प्रू प्रॉमिस टू का जोकिम किसके कहने पर मोल लिया है पश्चिमी मीडिया रिपोर्ट्स में इसको लेकर जो दावा किया जा रहा है वो बेहट दराबना है रूस ने पश्चिमेशिया के युद्ध संकट का ठीकरा अमेरिका पर पोड़ दिया है प्रेजिडेंट पुतिन ने बाइडन को जम कर कोसा है रूस के विदेश मंत्राले की प्रवक्ता मारिया जखरोवा ने ट्रेलिक्राम पोस्ट में दावा किया पश्चिमेशिया में बाइडन पूरी तरहा विफल रहे है पूनी संगर्ष बढ़ता जा रहा है ये वाइट हाउस के समझ से बाहर है अमेरिका सिर्फ बयान से संकाटों को हलक करने में लगा है जो उसके बसका नहीं इसराइल के हमले के बाद लिबनान को राहत पैकेज भेज कर रूस ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है खाड़ युद में फिलहाल रूस इरान खेमे में है चीन पहले ही इरान को सेटेलाइट डील करके मदद पहुँचा रहा है लेकिन वार्जोन में ये दोनों देश इरान के साथ उतरेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है खासकर चीन उधर अमेरिका तैकर चुका है कि अबकी बार इरान का पक्का इलाज करेगा इरान को गुटनों पर लाने में अमेरिका और इसराइल को ज्यादा जोर भी नहीं लगाना पड़ेगा अमेरिका इसराइल को हर तरहां से मदद पहुचाता है हमास पर बरस रहे मिसाइल हों इस बुल्ला के एड़े पर फट रहे रॉकेट हों या फिर हूती विद्रोयों को दहला रहे जंगी जेट ये सबी हतियार मेड इन अमेरिका है इसराइल सूपर पावर के दम पर सभी दुश्मनों से अकेले लड़ रहा है ऐसे में इरान ने अगर इसराइल में घुश कर हमले की हिमाकत दिखाई तो अमेरिका को इरान को सबक सिखाने में वक्त नहीं लगेगा अमेरिका के सौ सैन्ने अड़े खाड़ी के देशों में है जहां करीब 40,000 जवान तैनाथ है बहरीन में मौझूद इसा एर बेस को अमेरिकी वायुसेना संचालित करती है बहरीन में अमेरिका का बड़ा मिलिटरी बेस भी मौझूद है बहरीन में नेवल फोसिस सेंट्रल कमांड और अमेरिकी नौसेना के पांचवे बेड़े का मुख्याले भी है इसके अलावा भी अमेरिका के उवेद, उमान, इराक, जोर्डन, फिलिपीन्स, कतर, सौधी अरब, सेशल्स, सीरिया, थाइलेंड और सैयुक तरब अमिरात में सेंट्रल एड़े मौझूद है अमेरिका के जंगी बेड़े चलते फिरते परमाणू बोदाम है यूएस नीवी के एरक्राब्ट कैरियर ऐसे न्यूकलियर हतियारों से लेस रहते हैं जो किसी भी देश को पल भर में परमाणू धमाके का एसास करा सकते हैं अमेरिका के आटमी हमले का जवाब देने की ताकत फिलहाल इरान के पास नहीं है चीन जैसे मौका परस दोश से एरान को एटमी हतियार हासिल करने के एसरत कभी पूरी नहीं हो सकती बचे पुतिन तो वो इस यूद के गेम चेंजर सावित हो सकते हैं जिने दुनिया मोस्ट पावफुल लीडर कहती है यूक्रेन की तबाही पुतिन के प्रचंड प्रोध का जिन्दा सबूत है पुतिन का एरान के साथ यूद में आने से एटमी पावर का भी पढ़ला एरान के हक में चला जाएगा लेकिन ये यूद तब पूरी दुनिया पर भारी पड़ेगा बज़े है एटमी धमाके अमेरिका के आटम पम का धमाका इस धर्ती ने एक बार जिला है परमानू उत्रासिती से बचने का कोई भी रास्ता इंसानों के पास फिलहाल तो नहीं है इरान को जवाब देने से पहले ही इसराइल को ग्राउंट ऑपरेशन में बहुत बड़ा जटका लगा है इस बुल्ला के खिलाफ क्या इसराइल ये युद जीतेगा या फिर हारेगा इन सवालों ने नितन्याहूं को तब परिशान कर दिया और इस वक्त इसराइल के एक साथ सेनिक एक लाख सेनिक जो है लेबनान बौडर पकड़े हैं और पहले ही हमले में हजबुल्ला ने बड़ा जटका दे दिया है इतनी मिसाइल एक साथ गिरेंगी तो क्या होगा इरान के एक हमले ने एक अक्तूबर को पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया है इतनी मिसाइल से एक साथ बचाएगा कौन इतने बड़े हमले के बाद इसराइल के सामने सबसे बड़ा सवाल ये मिसाइल नहीं बलकि नेतन याहू के सामने इससे भी बड़ा चैलेंज खड़ा हो चुका है दक्षिन लिबनान में शुरू हुआ इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन शुरू होने के साथ ही फस चुका है इस भुल्ला ने बॉर्डर पार करने वाली इसराइल की कमांडू यूनिट पर बड़ा हमला किया और उसको खदेड दिया मीडिया में ऐसा दावा किया जा रहा है कि इसराइल का ग्राउंड ओपरेशन पहले दिन फेल हो गया है इसमें कोई शक नहीं कि लिबनान इसराइल बॉर्डर पर बड़ी ललाई शुरू हो चुकी है इस भुल्ला को जड़ से खत्म करने वाला उपरेशन इसराइल ने लाँच किया इसका वीडियो भी भेजा लेकिन जब इरान एक अक्तूबर को इसराइल के मिलिटरी बेस पर बिजाइल दाग रहा था तब लिबनान इसराइल बॉर्डर पर एक बहुत ही खतरनाक ऑपरेशन जारी था इस बुल्ला का दावा है कि उसने इसराइली कमांडो को ओदेशा और कफार किला के इलाके में बड़ी टक कर दी है उसके कैई कमांडो मारे गए हैं, कैई घायल हुए हैं, पॉइंट ब्लांक रेंज से भी हमले का दावा किया गया है एक तरफ नेतन याहू का लेबनान के खलाब ग्राउंड ऑपरेशन है तो दूसरी तरफ इरान की तरफ से इसराइल पर मिसाइल अटैक इसराइल इस वक्त बहुत ज्यादा प्रेशर में है, इसराइल को तहरान को भी जवाब देना है और लेबनान में भी ऑपरेशन करना है नेतन याहू इस वक्त कैई मोर्चों पर घिर चुके हैं, इस खबर से बाइडन बहुत ज़्यादा बेचैन है और आगे इस यूद का अंजाम क्या होगा इसे लेकर मॉस्कों में बैठे वलादमीर पुतिन भी टेंशन में है, इस वक्त दुनिया में चार पावर सेंटर तयार हो चुके हैं, जो इस यूद का फैसला करेंगे वाशिंटन डी सी में वाइट हाउस, क्या अमेरिका इसराइल की मदद के लिए डायरेक्ट इस यूद में कूदेगा, इसराइल की राजधानी तेलवीव में क्या फैसला होने वाला है तीसरा शहर इरान की राजधानी तेहरान, जहां सुप्रीम लीडर अलिखामनेई का वार रूम बड़े फैसले ले सकता है और चौता शहर है रूस की कैपिटल मॉस्को, जहां से अब सिर्फ यूकरेन नहीं बल्कि इरान इसराइल के मोर्चे को भी मेसिज पहुचाया जा सकता है इस वक्त पूरा पश्चिमेशिया महायुद के जलते हुए तवे पर बैठा हुआ है नीचे आख सुलग रही है बं मिसाइलों और ड्रोन के हमलों से इस बार ऐसी तबाही की गारंटी दी जा रही है कि तलवीव से लेकर तहरान तक देह्शत पहली हुई है एरान के हमले के बाद अफगेन इसराइल के पाले में और नेतन याहू लगातार मीटिंग करके पूछ रहे हैं कि इरान को कैसे जवाब दिया जाए इस बुल्ला को कैसे खत्म किया जाए इनल कासो दे लिवा नो इंसिस्टीमोस एंके ला इंवाश्यों तर्रेस्ट्रे देवे देटेनर से ज़के हैं यहाँ जगाव्ण फ लिवी ब्रिक नियू चैश्प 2024 सितमबेश का महीना बश्चिमेश्या मे नई आग लेका आया जब बेरूत में हिजबुल्ला चीफ असन नसर अल्ला को इसराइल ने एरिश्ट्राइक में खत्म कर दिया इसके बाद पहली अक्तूबर को ही इरान ने इसराइल पर हमला कर दिया सवाल है कि क्या इसी महीने अमेरिका और रूस भी इस युद्ध में कूदेंगे और महा युद्ध शुरू हो जाएगा अगर अमेरिका इस युद्ध में कूदेंगे तो क्या होगा ये बड़ा सवाल है और क्या यही से तीसरे विश्व युद्ध की शिर्वात होगी ये कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब हर कोई जानना चाहता है और इस वक्त दुनिया अलग खेमों में बटी हुई है और अलग-अलग मोर्चे पर युद्ध भी लड़े जा रही है इस वक्त इरान और इसराइल दो कैम्पों में बटे हुए है इसे महाशक्तियों की टककर कहा जा सकता है एक तरफ अमेरिका है तो दूसरी तरफ रूस है और यही दुनिया का सबसे बड़ा खौफ भी है क्योंकि अमेरिका इसराइल के साथ है और रूस इरान के साथ यह चारों ताकत ऐसी है कि इनकी टककर वर्ल्ड वार की वज़े बन सकती है अमेरिका ने इसराइल को गोले बारूत की सप्लाई पिछले कुछ महीनों में तेस किये बंगर बस्टर से लेकर हर तरहां का बम इसराइल को सप्लाई किया गया है लेकिन एक अक्तूबर की रात को इरान के मिसाइल अटाक ने साबित कर दिया कि इसराइल चाहे जिसकी मदद ले, जिससे हत्यार ले, कोई भी उसकी ढाल बने इरान नसर अल्ला से लेकर हानिया सब का बदला, अकेले अपने दम पढ़ ले सकता है अब सब कुछ नेतन याहू के वार रूम पर निर्भर करता है, वो क्या फैसले लेंगे क्या इसराइल कुछ बड़ा करने की सोच रहा है, क्योंकि इसराइल के सामने चुनौती सिर्फ इरान नहीं, बल्कि चार मैदान है जहां युद अक्टिव मोर्ड में चल रहा है पहला फ्रंट गजा है जहां इसराइल हमास से लड़ रहा है दूसरा फ्रंट लेबनान है, जहां इसराइल हिजबुल्ला से लड़ रहा है तीसरा फ्रंट यमन है जहां इसराइल हूती के एड़ों पर बंबारी कर चुका है अब चौता फ्रंट इराक बन सकता है क्योंकि इराक में इरान के समर्तनवाला मिलिशिया गुड हशदल शाबी भी आक्टिव हो गया है जब इरान के मिसाइल इसराइल पर गिर रही थी तब यमन में भी होती अपनी कुद्स फाइब मिसाइल इसराइल पर फायर कर रहे थे इन गौता इसराइल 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 इसर मोर्चे बढ़ने से इसराइल के ग्राउंड ओपरेशन की काम्याबी पर सवाल उठने लगे हैं एक अक्तूबर की रात इरान के मिसाइल अटैक ने इसराइल के ग्राउंड ओपरेशन को मुश्किल में डाल दिया है अमेरिका को भी खत्रा है कि इसराइल का हाल फिर वर्ष 2000 और 2006 जैसा ना हो अमेरिका पहले भी कह चुका है कि वो नहीं चाहता कि गाजा के अलावा इसराइल किसी दूसरे फ्रेंट पर लड़ने के लिए मजबूर हो जाए दोजाए कि इसराइल अमेरिका से इस बार भी पूरा बैक अप चाहता है नेतनियाहू लिबनान में घुसकर हिजबुला को कोने कोने से खत्म करना चाहते हैं इसे आप नेतनियाहू का ऑपरेशन ओल आउट भी कह सकते हैं लेकिन इससे पहले ही इरान ने कर दी इसराइल पर सर्जिकल मिसाइल स्ट्राइक सवाल ये भी है कि क्या इसराइल हेजबुला के खिलाफ युद को इतनी आसानी से जीच सकता है जबकि इससे पहले वो दो बार फेल हो चुका है एरान के मिसाइल अटाइक के बाद अब इसराइल की मदद के लिए अमेरिका काफी दबाव में है वो इसराइल के आसपास अड़ो पर फॉज और फाइटर जेट की तैनाती बढ़ा रहा है इस वक्त पूरे पश्चिमेशिया में अमेरिका के 40,000 सैनिक पहले से ही तैनात है इराक से लेकर साओधी अरब और कतर से लेकर कुवेत तक अमेरिका के कैई सैनिक नेटे हैं जहाँ पर उसके सैक्डो फाइटर जेट भी तैनात है लेकिन हिस्बुल्ला और इसराइल की लड़ाई बॉर्डर पर हो रही है और वहाँ इसराइल को काम्याबी के लिए कुछ नया सोचना होगा क्योंकि अब हमला चारों तरफ से हो रहा है और इसराइल के पास अमेरिका की गारिंटी सबसे वड़ी ताकत बची है